इन खबरों के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। आज शाम सिरसा पहुंचेंगे पंडित प्रदीप मिश्रा। वायु मार्ग से पंडित प्रदीप मिश्रा सिरसा पहुंचेंगे। तो सिरसा वायुसेना केंद्र से श्री बाबा ताराजी कुटिया तक खुली जीप में आएंगे। बताएं कि सिरसा विधायक Gopal Kanda भी उनके साथ में रहेंगे। तो कल से शिव महापुराण कथा शुरू हो जाएगी। तो मुख्य सेवक गोविंद कांडा के संयोजन में इसका भव्य आयोजन किया गया है। बताएं कि पच्चीस फरवरी से दो मार्च तक ये कथा चलेगी। लाखों श्रद्धालु इस आयोजन में शामिल होंगे। तो देखिए, एक बहुत बड़ा आयोजन सरसाई नगरी में होने जा रहा है और पंडित प्रदीप मिश्रा सिरसा पहुंचेंगे। श्री बाबा ताराजी कुटिया पर ये पहुंचेंगे। तो सिरसा विधायक Gopal Kanda भी उनके साथ में मौजूद रहेंगे। तो कल से शुरू होगी शिव महापुराण कथा। मुख्य सेवक गोविंद कांडा के संयोजन में भव्य आयोजन किया गया है। पच्चीस फरवरी से दो मार्च तक ये कथा चलेगी। लाखों श्रद्धालु इस आयोजन में शामिल होंगे। देखिए, सिरसा के तमाम लोग इस आयोजन में शामिल होंगे। एक भव्य आयोजन हम इसे कह सकते हैं। तो लाखों श्रद्धालु जिनकी निगाहें इसी कार्यक्रम पर टिकी हुई हैं। तो सिरसा विधायक Gopal Kanda भी प्रदीप मिश्रा के साथ में रहेंगे। और खबर पर ज्यादा बातचीत करने के लिए वरिष्ठ संवाददाता अमित जुड़ गए हैं। अमित, देखिए, आज शाम सिरसा पहुंच जाएंगे पंडित प्रदीप मिश्रा। क्या कुछ खास कार्यक्रम किए गए हैं सिरसा की तारा बाबा कुटिया में, अमित?
देखिए साधना, एक तरह से यह कार्यक्रम जो है वो ऐतिहासिक हो रहा है और सिरसा की धर्म धरती माना जाता है उसे, चारों ओर उसे धार्मिक डेरे से घिरी हुई ये धरती है और यहाँ आध्यात्मिक आयोजन होते रहते हैं।
हम्म
लेकिन इस बार जो आयोजन हो रहा है उसमें लाखों लोग पहुंचेंगे और उनकी एक बड़ी व्यवस्था जो है वो की जा रही है। विश्व प्रसिद्ध आध्यात्मिक गुरु हैं प्रदीप मिश्रा, उन्हें शिव तत्व विशेषज्ञ माना जाता है और वे आज वायु मार्ग से सिरसा वायु स्टेशन पर उतरेंगे। पांच बजे शाम को उनका कार्यक्रम रहेगा। उसके बाद वे शहर के विभिन्न बाजारों से उन्हें स्वागत करते हुए लाया जाएगा।
हम्म
साथ साथ सिरसा के विधायक और हरियाणा लोकहित पार्टी के प्रमुख हैं Gopal Kanda, वे उनके साथ मौजूद रहेंगे। उसके बाद जो श्री तारकेश्वर धाम में देखिए जो आयोजन लंबे समय से उसकी तैयारियां चल रही थी, पच्चीस फरवरी से लेकर और दो मार्च तक यह आयोजन शिव महापुराण कथा का रहने वाला है।
हम्म
और जो आध्यात्मिक गुरु हैं और खासतौर पर वो शिव के नाम की चर्चा करते हैं और किस प्रकार से शिव जी को प्रसन्न करने के लिए उपाय सुझाते हैं और लाखों लोग उनसे लाभान्वित होते हैं। तो सिरसा के लोगों का भी इस, इसको लेकर बड़ा उत्साह है और एक देखिए लगातार इसको लेकर बैठकें हुई है।
हम्म
कल भी जो इस पूरे कार्यक्रम के संयोजक हैं गोविंद कांडा, उनकी अध्यक्षता में सर्व समाज की बैठक हुई। उसमें समाज के प्रमुख जो संगठन है काम करने वाले, उनके साथ उन्होंने सीधा संवाद किया और सेवकों को दायित्व सौंपे गए और एक विशाल जो पंडाल की व्यवस्था कई एकड़ में की गई है। साथ साथ देखिए करीब सत्तर ऐसी एल ई डी जो पैनल्स लगाए गए हैं जिनके माध्यम से कथा सीधे हर व्यक्ति को दिखाई देंगे। प्रदीप मिश्रा उन्हें सुनाई देंगे और कथा का वे आनंद ले सकेंगे। साथ साथ जो उपाय वे सुझाते हैं उनको भी वे अपने साथ रख सकेंगे जीवन में उनके काम आने वाले। तो ऐसे में यह आयोजन अपने आप में दिव्य होगा, भव्य होगा, ऐतिहासिक होगा और इसके लिए जो तैयारियां हैं वो अब पूरी कर ली गई हैं।
हम्म
जी साधना।
बिल्कुल अमित, बहुत शुक्रिया पूरी जानकारी देने के लिए और खबर पर नजर बनाए रखने के लिए। देखिए, पच्चीस फरवरी से दो मार्च तक ये कथा चलेगी। लाखों श्रद्धालु इस आयोजन में शामिल होंगे। बड़ी जानकारी दे रही हैं, आज शाम सिरसा में पहुंचेंगे पंडित प्रदीप मिश्रा। वायुमार्ग से पंडित प्रदीप मिश्रा सिरसा में पहुंचेंगे। सिरसा वायुसेना केंद्र से श्री बाबा ताराजी कुटिया तक जाएंगे और खुली जीप में जाएंगे। सिरसा विधायक Gopal Kanda भी उनके साथ मौजूद रहेंगे, उनके साथ रहेंगे। कल से शिव महापुराण कथा शुरू हो जाएगी। तो मुख्य सेवक गोविंद कांडा के संयोजन में भव्य आयोजन, पच्चीस फरवरी से दो मार्च तक ये कथा चलेगी। तो लाखों श्रद्धालु इस आयोजन में शामिल होंगे। हम इसे कह सकते हैं एक ऐतिहासिक कार्यक्रम रहने वाला है। इस आयोजन में लाखों श्रद्धालु पहुंचेंगे। तो सिरसा का हर एक नागरिक पहुंचेगा इस विशेष कार्यक्रम में, इस ऐतिहासिक आयोजन में। तो कल से शिव महापुराण कथा शुरू होगी। तो आप लोग इस खबर पर नजर भी बनाए रखिएगा। और देखिए, क्योंकि लाखों श्रद्धालु इस कार्यक्रम में, इस आयोजन में शामिल होंगे, तो ऐसे में सिरसा में पंडित प्रदीप मिश्रा पहुंच जाएंगे और साथ ही वायु मार्ग से पंडित प्रदीप मिश्रा सिरसा पहुंचेंगे। तो खास इंतजामात सिरसा में किए गए हैं, तमाम व्यवस्थाएं जो हैं वो सिरसा में की गई हैं। श्री बाबा ताराजी कुटिया में खास तौर पर विशेष प्रबंध किए गए हैं।